Hello everyone, I welcome you all. आज की क्लास में हम देखने वाले हैं कि newspaper को किस प्रकार पढ़ना है। newspaper से यहाँ पर मतलब नहीं है, मतलब यहाँ पर से है कि आपको रीडिंग किस प्रकार करनी है। अगर आप रीडिंग को सीख जाते हैं तभी आप एग्ज़ाम में पैसेज को अच्छे से कर पाएंगे, साथ ही साथ आप क्लोज टेस्ट को अच्छे से कर पाएंगे। अभी हम ना क्लोज टेस्ट पर ध्यान दे रहे हैं ना पैसेज पर, हम ध्यान दे रहे हैं कि हमें रीडिंग किस प्रकार करनी है। इंग्लिश में अगर कोई पैसेज है तो आपको उसको किस प्रकार समझना है। जितना अच्छा आप उसको समझ पाएंगे उतना ही अच्छे तरीके से आप उसको सॉल्व कर पाएंगे। आपके सामने है आज ही के newspaper टाइम्स ऑफ इंडिया, जो कि मैं पढ़ता हूँ, आप कोई सा भी newspaper पढ़ सकते हैं। टाइम्स, टाइम्स ऑफ इंडिया से हमने ये लिया है और ज़रूरी नहीं है कि आप newspaper ही पढ़ें, आप किसी बुक का पैसेज भी पढ़ सकते हैं, दोनों बात एक ही है। तो आइए शुरू करते हैं। आज हम इसको देखते हैं जो कि टाइम्स ऑफ इंडिया का आपके सामने है। मैं इसको पढ़वाने की और आपको समझाने की कोशिश करता हूँ किस प्रकार से आपको पढ़ना है, आपको उस पर ध्यान देना है कि आपको किस प्रकार इसको पढ़ना है। तो आइए शुरुआत करते हैं। मैं हूं अवध, आपके सामने लेकर आता हूं इसी प्रकार की वीडियोस जो कि बहुत ही बेसिक लेवल पर आपके लिए होती है, बहुत ही छोटे लेवल पर मैं बात करता हूं। तो अब मैं शुरुआत करता हूं बिना किसी डिले के। इसको, इसको हम थोड़ा जूम कर लेते हैं ताकि आपके लिए ठीक रहेगा। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। नाउ मतलब कि अब MCBU capital में पूरा लिखा है, मतलब ये किसी भी चीज़ की शॉर्ट फॉर्म लिखी हुई है। इसका जो फुल फॉर्म है हमें नीचे पैसेज में मिल जाएगा, हमें इससे परेशान नहीं होना है। To prove, to plus verb की फर्स्ट फॉर्म आती है। प्रूव मतलब होता है साबित करना। Ghost college case, ghost college ऐसे कॉलेज होते हैं जिनको जो बस क्लासेस एडमिशन ले लेते हैं और बाद में क्या करते हैं, डिग्री दे देते हैं। आप हमें भी पता है कि हम कई बार ऐसे कॉलेजेस से करते हैं कि हमें डिग्री मिल जाती है, कॉलेज जाना नहीं पड़ता। तो बेसिकली यहाँ पर क्या बात हो रही है आइए देखते हैं। टाइम्स, टाइम्स न्यूज़ नेटवर्क मतलब कि ये बता रहा है कि ये न्यूज़ कहाँ की है, तो टाइम्स ने, टाइम्स ऑफ इंडिया ने इसको किया है, ठीक है। तो हमारे सामने भोपाल की न्यूज़ है इसलिए लिखा है भोपाल। अब देखिए, अब समझना शुरू कर देते हैं पढ़ना कैसे है। After a lot of hue and cry made over the mockery of education at some of the ghost college of Chhatarpur, Maharaja Chhatrasal Bundelkhand University, MCBU। देखिए ये जो MCBU था, क्या हुआ उसका full form, Maharaja Chhatrasal Bundelkhand University has now decided to prove how the building completion certificate was issued to Shri Ram College in 2013 when there was no structure on the spot. ये मैंने पूरा एक साथ पढ़ डाला। इसके पीछे क्या रीज़न है सर? मुझे बीच में कहीं पर भी फुल स्टॉप नहीं मिला था। इसका मतलब ये पूरा का पूरा एक ही सेंटेंस था और पूरा अगर एक सेंटेंस था तो मुझे इसको पूरा पढ़ना पड़ा। लेकिन इतना पूरा पढ़ने कर आप उसका मीनिंग नहीं निकाल पाएंगे क्योंकि आपको तो चीज़ें टुकड़ों में चाहिए। तो कैसे धीरे-धीरे पढ़ना है आइए ज़रा देखते हैं। आपको रुकना कहाँ है।
After a lot of hue and cry, आप इतने का मतलब निकाल सकते हैं। आफ्टर का मतलब क्या हुआ, के बाद। After a lot of hue and cry, hue and cry का क्या मतलब होता है, ये एक आपका फ्रेज है जिसका मतलब क्या होता है, बहुत ज़्यादा हो हल्ला, मतलब बहुत ज़्यादा तिकड़म के बाद, है ना, बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ के का हल्ला हो जाना, फिर उसका सॉल्यूशन निकलना, ये वो है। After a lot of hue and cry, hue and cry, अब देखिए लिखा है made over, hue and cry मतलब कि जो हो हल्ला हुआ वो मैड का मतलब बनाना, ओवर मतलब के ऊपर, मतलब ये जो हो हल्ला हुआ है वो किसके ऊपर हुआ है, made over the mockery of education, the mockery of education, mockery मतलब उपहास, किसी भी चीज़ की की हंसी उड़ाना, ऑफ एजुकेशन, किसकी mockery, education, at some of the ghost college of Chhatarpur. देखिए कॉमा लग गया है, यहाँ पर आकर रुक सकते थे पहले इंस्टेंस में जब हम पहले पढ़ रहे थे, तो कहाँ से पढ़ना है, after a lot of hue and cry made over the mockery of education at some of ghost college of Chhatarpur. यहाँ से क्या समझ में आ गई कि छतरपुर, छतरपुर के कॉलेजेस की बात चल रही है। अब देखिए आगे दिया हुआ है Maharaja Chhatrasal Bundelkhand university has now, देखिए यहाँ पर जाकर हेल्पिंग वर्ब का यूज हुआ है, इसका मतलब यहाँ से लेकर और ये कॉमा से ये जो है वो पूरा का पूरा सेंटेंस का सब्जेक्ट हुआ। बात को आप जितने आसानी से समझेंगे उतना आसान रहेगा। Maharaja Chhatrasal Bundelkhand university has now decided to prove, Maharaja Chhatrasal Bundelkhand university ने क्या डिसाइड किया है, had now decided to prove how the building completion certificate was issued to Shri Ram college in 2013। उनने क्या बोला है, महाराजा बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी ने ये डिसाइड किया है कि ये प्रूफ करें कि, कि महा, जो श्री राम कॉलेज है उसको 2013 में बिल्डिंग कंप्लीटेशन सर्टिफिकेट कैसे मिल गया। How the building completion certificate was, was लगाए मतलब ये काम हो चुका है, was issued to Shri Ram college in 2013। 2013 में श्री राम कॉलेज को बिल्डिंग कंप्लीटेशन सर्टिफिकेट कैसे मिल गया, when there was no structure at the spot, जबकि मौके पर कोई भी स्ट्रक्चर अभी भी मौजूद नहीं है। जब मौके पर स्ट्रक्चर मौजूद नहीं था, वॉज लिखा है ना कि मौके पर जब स्ट्रक्चर मौजूद नहीं था तो 2013 में इन्हें ये कैसे मिल गया। उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। आइए एक बार आप पूरा पढ़ लेते हैं। यहाँ से हम पढ़ेंगे, Maharaja Chhatrasal Bundelkhand university has now decided to prove, prove का मतलब साबित करना, how the building completion certificate by issued to Shri Ram College in 2013 when there was no structure at the spot. आगे बढ़ते हैं, बहुत ही आसान तरीके से इसको पढ़ेंगे, जितने आसान बनाएंगे उतना आसान होता चला जाएगा। आगे बढ़े हम, आगे देखते हैं क्या है मैटर।
चलिए शुरू करते हैं यहाँ से। अब देखिए ध्यान से आपको समझना है। When asked, comma लग गया, यहीं पर रुक जाइए। When asked इसका मतलब क्या होगा? जब पूछा गया। व्हेन मतलब जब, आस्क मतलब पूछना, और ईडी लगा है मतलब पास्ट टेंस है, तो when asked जब पूछा गया। रजिस्ट्रार, रजिस्ट्रार के बाद फिर कॉमा लग गया। रजिस्ट्रार एमसीबीयू, इसका मतलब जब पूछा गया, किससे पूछा गया होगा? रजिस्ट्रार एमसीबीयू, महाराजा छत्रसाल बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार। क्या नाम है उनका? पुष्पेंद्र पटेरी, पटेरिया स्टेटेड। जब पूछा गया तब रजिस्ट्रार जो कि कहाँ के हैं, महाराजा छत्रसाल बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी के, उनका नाम दे दिया पुष्पेंद्र पटेरिया स्टेटेड, मतलब उनने स्टेटमेंट दिया। स्टेटेड का मतलब क्या है? स्टेटमेंट दिया या बताया। क्या बताया उनने? कॉमा लगा है। अब उनने जो बताया वो बात आई। A report will be sent to the state government. A report will be sent, will be sent मतलब कि फ्यूचर का स्ट्रक्चर पर पैसिव वॉइस है, ये आप समझ पा रहे होंगे। A report will be sent to the state government to take a call on such colleges, full stop लग गया। क्या बोल रहा है? एक रिपोर्ट भेजी जाएगी sent to the state government. किसको भेजी जाएगी? स्टेट गवर्नमेंट को। ये बात कही किसने है? पुष्पेंद्र पटेरिया ने। A report will be sent to the state government to take a call on such colleges. देखिए टेक अ कॉल का मतलब क्या होता है? जनरली तो हम take a call, take a call का मतलब है बात की जाएगी। किससे बात की जाएगी? State government. Take a call on such college, एक रिपोर्ट भेजी जाएगी स्टेट गवर्नमेंट को कि इस प्रकार के कॉलेजेस से आपको क्या करनी है, बात करनी है। टेक अ कॉल का मतलब क्या होता है? बात की जाएगी। अब देखिए इन्वर्टेड कॉमास के अंदर जो चीज़ लिखी है, इसका मतलब ये जो भी पूरा का पूरा स्टेटमेंट है वो पुष्पेंद्र पटेरिया ने दिया था और उसको एज it is लिख दिया गया है। तो बी मतलब पुष्पेंद्र पटेरिया हो गए या इनके ऑर्गेनाइजेशन हो गया, इसलिए इन्वर्टेड कॉमास। बी से मतलब ये नहीं है कि newspaper वाले, बी मतलब देखिए हम, और अगर इस चीज़ को मैं लिख रहा हूँ, newspaper मेरा है तो मैं समझूँगा हम मतलब newspaper वाले, लेकिन इसने इन्वर्टेड कॉमास के अंदर इस बात को लिख दिया है, इसका मतलब ये बात newspaper वालों की नहीं है, ये बात है पुष्पेंद्र पटेरिया की। समझ रहे हैं? Inverted. We will inform the higher authorities about it, हम इसके बारे में हायर अथॉरिटी को इन्फॉर्म करेंगे, विल लगा हुआ है। The university will take action as per their instruction, और यूनिवर्सिटी एक्शन लेगी as per their instruction. Their कौन? देयर मतलब कि हायर अथॉरिटीज। देखिए we will inform the higher authorities about it, हम इसके बारे में, पुष्पेंद्र पटेरिया ने क्या बोला, हम इसके बारे में हायर अथॉरिटीज को इन्फॉर्म करेंगे, सूचना देंगे। The university will take action as per their instruction, और हायर अथॉरिटी जो बोल देगी यूनिवर्सिटी उसके अकॉर्डिंग इन उसके अकॉर्डिंग क्या करेगी, एक्शन लेगी। यूनिवर्सिटी लिखा है मतलब एमसीबीयू की बात चल रही है कि एमसीबीयू उस कॉलेज पर एक्शन लेगी। कौन सा कॉलेज, जो ऊपर जिसका हमें नाम दिया हुआ है। सैड पटेरिया, पटेरिया ने ऐसा कहा। अब देखिए आगे लिखा है आर सोर्सेज सैड, मतलब कि newspaper वालों के सोर्सेज की बात चल रही है। Our sources said Shri Ram college, Shri Ram educational college and N R S, N R S college in Chhatarpur affiliated, affiliated का मतलब संबंध रखना, मतलब कि जिसने उसको मान्यता दी है, टू एमसीबीयू। हमारी सोर्सेस के अनुसार, हमारे जो सोर्स हैं उनके अनुसार दो कॉलेज का नाम लिया है। कौन कौन सा, Shri Ram education college and N R S college, N R S college in Chhatarpur affiliated to MCBU are under scanner. Under scanner के मतलब क्या है, स्कैनर मतलब समझ रहे हैं आप, स्कैनर जब कोई भी चीज़ के ऊपर मामला चल रहा हो, मतलब कि वो उनके ऊपर जांच जारी है सोर्सेस के अनुसार, अंडर स्कैनर से करते हैं। For distributing degrees without proper infrastructure and teaching facilities. क्या बोलना चाह रहा है कि हमारे सोर्सेज के अकॉर्डिंग दो कॉलेज हैं, कौन कौन से, Shri Ram education college and N R S college in Chhatarpur to, और एफिलिएटेड किससे है, एमसीबीयू यूनिवर्सिटी से है, आर अंडर स्कैनर फॉर, क्यों है अंडर स्कैनर, मतलब इन पर नज़र रखी जा रही है, स्कैनर का मतलब नज़र रखी जा रही है। फॉर डिस्ट्रीब्यूटिंग, फॉर देखिए फॉर एक प्रपोजिशन है, उसके बाद I N G form of verb का यूज किया गया है, बिल्कुल सही है। For distributing degrees, degrees without proper infrastructure and teaching facilities, मतलब ये दोनों कॉलेज क्या कर रहे हैं, ना तो इनके पास टीचर है, ना तो टीचिंग फैसिलिटीज है, ना इनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर है। ये क्या करते हैं, एडमिशन ले लेते हैं और फिर बाद में क्या करते हैं, पैसा लेकर डिग्रियां बांट देते हैं। जैसे ही दो साल हुआ, कंप्लीट हुआ, एग्जाम दिलाया और बस डिग्री मिल गई। कोई क्लासरूम की कोई व्यवस्था यहाँ पर नहीं है, इसलिए ये रिपोर्ट छपी है। अगला, the building completion certificate of Shri Ram college college was issued on December 24, 2012, which stated that the college has a structure of 12,600 square feet on the ground floor. यहीं तक पढ़ लीजिए। The building completion certificate, certificate का मतलब प्रमाण पत्र, of Shri Ram college was issued on December 24, 2012। इसका मतलब क्या है, देखिए जब कोई भी कॉलेज खुलेगा तो पहले उसके पास सबसे बेसिक चीज़ क्या होनी चाहिए, एक तो स्ट्रक्चर होना चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, सीधा सीधा बोले तो बिल्डिंग होनी चाहिए, और दूसरा क्या होना चाहिए, दूसरा होना चाहिए टीचिंग स्टाफ।
तो जो श्री राम कॉलेज जो था आपका, उसको बिल्डिंग कंप्लीटेशन सर्टिफिकेट दे दिया गया था 24 ऑफ दिसंबर 2012 में, विच स्टेटेड दैट, जिसमें लिखा हुआ है कि the college has a structure of 12,600 square feet on ground floor, जिसमें बताया गया है कि कॉलेज के पास 12,600 स्क्वायर फीट का जो एरिया है वो ग्राउंड फ्लोर पर है and another 12,600 square feet on the first floor. इसका मतलब इसमें दो फ्लोर है, पहले फ्लोर पर भी 12,600 और दूसरे फ्लोर पर भी, इसमें ऐसा लिखा हुआ है। लेकिन एक्चुअल में क्या है, the certificate was issued on the land khasra. The certificate was issued, certificate was issued मतलब पैसिव के स्ट्रक्चर पर है। सर्टिफिकेट इशू किया गया था लैंड, लैंड मतलब का जमीन, लैंड मतलब क्या होता है, जमीन होता है। खसरा नंबर देखिए यहाँ पर देखिए कैपिटल के लिखा हुआ है। जब किसी भी पूरे पैराग्राफ में, सेंटेंस में बीच में कोई ऐसा शब्द आ जाए जिसमें कि कैपिटल लेटर लिखा हो, जिसमें कि कैपिटल लेटर लिखा हो, इसका मतलब दो हो सकता है, या तो वो किसी का नाम है या हिंदी का वो कोई वर्ड है। हमारे यहाँ हिंदी चलती है इसलिए मैं ऐसा बोल रहा हूँ। या तो वो किसी का नाम है, व्यक्ति का हो सकता है, संस्था का हो सकता है, किसी भी चीज़ का, वॉट एवर प्लेस का हो सकता है, वो तो नाम है, या फिर हिंदी में कोई शब्द है। तो ये खसरा क्या है, खसरा आपने सुना होगा, जमीन के केस में खसरा नंबर लिखा है 1564, जो हमारी जमीन का गवर्नमेंट रिकॉर्ड जो होता है ना, वहाँ पर खसरा नंबर चलता है, ये वही है खसरा नंबर, है ना। कैपिटल के से मैं समझ गया कि ये हिंदी का कोई वर्ड है। खसरा number 1564 of Barkohna village Chhatarpur on which NRS college is now constructing its college. In interestingly देखिए बोल क्या रहा है, यहाँ पर फुल स्टॉप लग गया है तो पहले इतने को समझ लीजिए। इसमें क्या लिखा था, बिल्डिंग कंप्लीटेशन सर्टिफिकेट में ये लिखा था कि कॉलेज के पास 12,600 की स्क्वायर फीट की ग्राउंड फ्लोर पर है और फर्स्ट फ्लोर पर ही उतना है। यहाँ पर फुल स्टॉप लग गया। The certificate was issued on land khasra number, ये सर्टिफिकेट इस जमीन पर मिला था इसको 1564 पर, 1564 जो खसरा नंबर है। और अभी क्या बोल रहा है village now which NRS NRS college is now constructing its college, और उसी जमीन पर एनआरएस कॉलेज अपनी बिल्डिंग बना रहा है। एनआर देखिए इट्स, इट्स का मतलब उसकी, और एक और इट्स होता है इट, यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा इट, इसका मतलब क्या हुआ, इट इज, इट वॉज या इट हैज। ये सेंटेंस के बीच में कभी नहीं आता, तो याद रखेंगे यहाँ पर इट्स, इट्स मतलब इसका लिखा हुआ है। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है, उसी जमीन पर अब एनआरएस कॉलेज अपना बिल्डिंग बना रहा है।
इंटरेस्टिंगली मतलब कि मज़ेदार बात यह है, इंटरेस्टिंगली के बाद कॉमा लग गया। क्या है मज़ेदार बात, आगे बताया है। NRS college has also received the building completion certificate on the same land. और इंटरेस्टिंग की बात, मज़ेदार बात तो ये है कि एनआरएस कॉलेज को भी उस ज़मीन पर बिल्डिंग कंप्लीटेशन सर्टिफिकेट मिल गया, जबकि आप देख पा रहे हैं अभी वो कंस्ट्रक्ट कर रहा है। यहाँ पर लिखा है कंस्ट्रक्टिंग। पूरे मैटर को समझिए, हम जितने अच्छे से मैटर को समझेंगे उतने अच्छे से क्वेश्चंस के आंसर दे पाएंगे। तो इंटरेस्टिंग मज़ेदार बात तो ये है, चलो एक ही ज़मीन पर दे दिया, चलो कोई बात नहीं, मिल गया ठीक है, लेकिन उसके बाद भी इसको कंप्लीटेशन सर्टिफिकेट मिल गया, जबकि अभी ये अभी कंस्ट्रक्शन कर रहा है अपना। On the same land, same का मतलब उसी ज़मीन पर, हैज़ रिसीव्ड मतलब मिल चुका है। Even the owner of NRS college Abhay Singh Bhadauria claimed that, क्या बोला, even the owner of NRS NRS college कौन है, अभय सिंह भदौरिया, यहाँ पर इनका नाम दे दिया। क्लेम्ड that, claim मतलब दावा किया, दावा किया कि क्या किया, only they have their structure at the said plot, कि जो जमीन, जो प्लॉट पर जिसकी बात चल रही है उस पर तो सिर्फ हमारा एनआरएस कॉलेज का स्ट्रक्चर है, इस पर पहले से कोई स्ट्रक्चर नहीं है। ऐसा किसने दावा किया है, अभय सिंह भदौरिया, जो कि ऑनर है एनआरएस कॉलेज के। क्लेम that only, देखिए ओनली मतलब केवल, ओनली किसके पहले लगा है, दे के पहले, मतलब केवल वे, केवल उनके पास है। ये ओनली जहां पर भी लग जाता है उसको केवल बना देता है। जैसे मैंने बोला I play only football, मैंने बोला, आप समझिए बात को, I play only football, क्या मतलब हुआ, मैं खेलता हूं ओनली, ओनली फुटबॉल, मैं सिर्फ क्या खेलता हूं, फुटबॉल खेलता हूं, फुटबॉल के अलावा और कुछ नहीं खेलता हूं। अब दूसरा मैंने लिखा ओनली I play football, देखिए अब ओनली की पोजीशन को चेंज कर दिया मैंने, ओनली I play football, सिर्फ मैं फुटबॉल खेलता हूं। पहले क्या बोला था, I play only football, मैं सिर्फ फुटबॉल खेलता हूं, मतलब मैं फुटबॉल के अलावा दूसरा कोई गेम नहीं खेलता। और इसमें क्या बोल रहा है, ओनली I play football, सिर्फ मैं फुटबॉल खेलता हूं, मतलब मेरे अलावा कोई और फुटबॉल खेलता नहीं है। ये ओनली जिस भी शब्द के पहले लग जाता है उसको सिर्फ बना देता है। यहाँ पर सिर्फ मैं फुटबॉल खेलता हूँ और वहां पर मैंने बोला था ओनली फुटबॉल, सिर्फ फुटबॉल खेलता हूं मैं, उसके अलावा कुछ और नहीं खेलता। और यहाँ पर क्या बोल रहा है, ओनली I play football, मतलब मैं सिर्फ फुटबॉल खेलता हूं, बाकी लोग फुटबॉल नहीं खेलते हैं। ये है ओनली का फंडा, समझिए इसको। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है, only they have their structure at the said plot. Abhay Singh ने क्या बोला है कि सिर्फ दे मतलब अभय से, अभय सिंह भदौरिया, इनकी कम, इनका organisation, their said plot, said plot पर सिर्फ हमारा स्ट्रक्चर है। अब देखिए इन्वर्टेड कॉमास के अंदर क्या लिखा, I do not know, I do not know, मैं नहीं जानता। मैं मतलब कौन? अभय सिंह भदौरिया, क्योंकि इन्वर्टेड कॉमास के अंदर है, ये बात उनने कही है। I do not know about the Shri Ram college, मैं श्री राम कॉलेज के बारे में नहीं जानता। Only NRS college structure is being constructed there, यहाँ पर सिर्फ एनआरएस कॉलेज का स्ट्रक्चर बन रहा है। अभय सिंह भदौरिया कौन है? एनआरएस कॉलेज के, एनआरएस कॉलेज के ऑनर है। तो वो क्या बोल रहे हैं कि मैं श्री राम कॉलेज के बारे में जानता नहीं हूँ, मैं सिर्फ ये जानता हूँ कि यहाँ पर NRS college is being constructed. Present continuous का सेंटेंस है पैसिव वॉइस के स्ट्रक्चर पर, is being constructed. Bhadauria said, Bhadauria ने कहा। एज पर रिकॉर्ड, लेकिन रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग क्या है, both NRS college and Shri Ram college are running on the same land. और रिकॉर्ड क्या बोल रहे हैं, ये newspaper वाले इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं ऐसा। ये क्या था, अजय सिंह भदौरिया का कहना था। तो रिकॉर्ड के according, as per record, both, both मतलब दोनों, कौन दोनों, NRS college and Shri Ram college. जब किसी सेंटेंस में बोथ लग जाता है तो बाद में एंड भी आता है। Both NRS college and Shri Ram college, समझ गए। जैसे मैंने बोला both Ram and Shyam, and लग गया दोनों को जोड़ने के लिए, क्यों? क्योंकि यहाँ पर बोथ है। तो both NRS college and Shri Ram college are running on the same land, वो दोनों एनआरएस कॉलेज और श्री राम कॉलेज एक ही जमीन पर चल रहे हैं, रनिंग मतलब चल रहे हैं। NRS college run by Shivam Shanti Shiksha Prasar Samiti was given the recognition by NCTE on March 3 2016। अब देखिए हमें पहले ही बता दिया था, दूसरा कॉलेज था जो, कौन सा कॉलेज, श्री राम के बारे में तो बता ही दिया था कि ये एमसीयूबी यूनिवर्सिटी से है, महाराजा छत्रसाल यूनिवर्सिटी से है। और अभी हमें बता दिया NRS college run by Shivam Shanti Shiksha Prasar Samiti was given the recognition, recognition मतलब पहचान, बाय एनसीटी, मतलब ये एनसीटी एफिलिएटेड है, है ना, एफिलिएटेड है। तो एनसीटी क्या होता है, national certificate for teacher education के लिए होता है, मतलब कि जो यहाँ से जब आप डीएड बीएड करते हैं ना, जो एजुकेशन वाली, तो एनसीटीई मतलब टीचर एजुकेशन वाली उसे एफिलिएटेड होना चाहिए। तो यहाँ पर ओवरऑल मैटर अब हम क्या समझ पा रहे हैं, हम ओवरऑल मैटर ये समझ पाए हैं इस पूरे पैसेज को पढ़ने के बाद कि हमको कहाँ रुकना है, कितना पढ़ना है। दूसरी बात, अगर हम इसके मीनिंग की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए होता है कि आप उसको कितना हिंदी में समझ पा रहे हैं। यहाँ पर हमने क्या देखा कि यहाँ पर मेनली दो कॉलेजेस की बात चल रही है और यूनिवर्सिटी के बारे में ये बात चल रही है कि इन कॉलेजों का स्ट्रक्चर कंप्लीट नहीं था, फिर भी यूनिवर्सिटी ने इनको क्या दे दिया, स्ट्रक्चर कंप्लीटेशन का सर्टिफिकेट दे दिया 2013 में भी में ही, और अभी तक उस पर जबकि कंस्ट्रक्शन चल रहा है। दूसरा, ना इनके पास प्रॉपर टीचिंग फैसिलिटी है। इसी में दूसरा कॉलेज भी निकल कर आया, एनआरएस कॉलेज। ये क्यों निकल कर आया कि जहाँ पर श्री राम कॉलेज ऑलरेडी बना हुआ था, कागजों में बना हुआ था, एक्चुअल में बना नहीं है वो, जहाँ तक हमने इस पर देखा वहाँ पर अब एनआरएस कॉलेज बन रहा है। तो या तो एनआरएस कॉलेज सही है या फिर क्या है, श्री राम कॉलेज सही है। लेकिन श्री राम कॉलेज के पास तो ऑलरेडी स्ट्रक्चर नहीं है, तो ये क्या है, घोस्ट कॉलेज है जो एडमिशन लेकर डिग्री प्रोवाइड कर रहे हैं, उनके बारे में सब दिया है। हमने बड़े ही बारीकी से समझा किस प्रकार इसको पढ़ना है, कैसे मीनिंग निकालना है, किस नाम को किसके साथ जोड़ना है। उम्मीद करता हूँ आपको पूरा तो समझ में नहीं आया होगा क्योंकि आपका पहला पैसेज है। अगर आप मुझे इस पर रिस्पॉन्स देते हैं तो मैं आपको सिखाऊंगा पढ़ना। अगर आप पढ़ना सीख जाते हैं तभी आप आगे की चीज़ें सीखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। A lot to know, a lot to discuss. Thank you so much, thank you so much.